तो फाइनली मैं M4 chip की पावर के साथ अच्छे से कैंडी क्रश खेल पाऊंगा और रूह को छू जाने वाले ईमेल्स भेज पाऊंगा। जोक्स असाइड, apple ने भी रिसेंटली अपना एक इवेंट रखा था और उसमें न्यू iPads लॉन्च कर दिए मस्त बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन करके, विद बड़े और ब्राइटर डिस्प्लेज, नई चिप्स, नई पेंसिल। बट इन चीज़ों का करे क्या, at the end of the day है तो ipad ही। बेचारे सालों से अंडर यूटिलाइज पावर होने के कारण बदनाम हुए पड़े हैं। और apple का जवाब तो basically three new products launch हुए हैं, pencil pro, iPad pro, iPad air. और मैंने अपने वॉलेट में आग लगा के Pencil Pro और ipad Pro को ऑर्डर कर दिया है। तो अगर आप फुल review देखने में इंटरेस्टेड हो तो मेक श्योर you subscribe, क्योंकि वो जल्दी आएगा चैनल पर। तो शुरू करते हैं Pencil Pro के साथ। एंड I don't know क्या सोच के इन लोगों ने यह नाम रखा है, मतलब here's a pencil for pros. ये बेसिकली एक नई पेंसिल है जिसमें पुरानी पेंसिल टू के तो सारे फीचर्स हैं ही, but with some new and exciting stuff. तो बैरल रोल करके एक न्यू फीचर ऐड कर दिया जिससे बेसिकली आप अपनी पेंसिल को ट्विस्ट करोगे ना तो ब्रश स्ट्रोक्स वगैरह कंट्रोल कर पाओगे। पेंसिल को स्क्वीज करोगे तो एक पैलेट पॉपअप ओपन हो जाएगा जिससे आप बहुत क्विकली अपने ब्रश साइजेस, कलर्स और टूल्स वगैरह एडजस्ट कर पाओगे। इन सब चीज़ों को महसूस करने के लिए एक हैप्टिक मोटर भी ऐड कर दी है पेंसिल में, तो फीडबैक भी बराबर मिलेगा। अब ये तो वो फीचर्स हो गए जो कि मोस्टली डिजाइनर्स और विजुअल आर्टिस्ट ही अप्रिशिएट कर पाएंगे, बट फाइंड my एक ऐसा फीचर है जो I think सबके काम में आने वाला है। कितनी बार ऐसा हुआ है कि मैंने अपने ग्राफिक टैबलेट का पेन लूज किया है और ना मिलने के कारण ऑलमोस्ट अपनी सैनिटी भी। बट ये नई पेंसिल पुराने iPads पे सपोर्टेड नहीं है। अब apple का तो कहना है क्योंकि उन्हें चार्जिंग पिन एक साइड से दूसरी साइड शिफ्ट करने पड़े इसीलिए नहीं है, but I seriously doubt that. अब देखते हैं स्टार ऑफ the show को, दी ipad Pro। और यहाँ पे apple ने बहुत सी चीज़ें अपग्रेड करी हैं। पहले तो now you have new sizes, जो कि मुझे तो कहने के ही न्यू लगे, क्योंकि ऑनेस्टली 12.9 इंच में और 13 इंच में अननोटिसेबल अमाउंट का डिफरेंस होगा। अगर कुछ नोटिसेबल होगा वो भी अच्छे से, तो वो है न्यू iPads की थिकनेस और वेट। 11 inch वाला बस 5.3 mm थिन है और जो 13 inch वाला है वो तो स्टूपिड 5.1 mm थिन है, जो कि इसे apple का स्लिमेस्ट डिवाइस बना देता है, सिर्फ iPads में नहीं, including MacBooks, iPhones, iPods. And दोनों फेदर लाइट भी हैं at 444 grams and 579 grams. And honestly in new iPads की डिज़ाइन को लेके ना मैं एक्साइटेड से ज़्यादा वरिड हूँ, क्योंकि फोल्डेबल्स तो बहुत बाद में, iPads उनके बहुत पहले से बेंड हो रहे हैं। And that display, sorry ultra retina XDR display, 1000 nits sustain, 1600 nits peak brightness, 120 hertz ProMotion, बस पागलपन लग रहा है, वो भी इतने पतले डिवाइस में। और इसको पुल ऑफ करने के लिए करना भी पड़ा होगा apple को। दो ओलेड पैनल्स एक दूसरे के ऊपर स्टैक्ड हैं to achieve this kind of number. Tandem OLED बुला रहे हैं वो इसको। और इस तरीके का डिस्प्ले एक इतने पतले टैबलेट में होना ना is just nuts. Of course यार ओलेड पैनल है वो भी इतना ब्राइट, तो बर्निंग की चिंता तो रहती है, तो वो तो मैं आप लोगों को फुल review में ही रिपोर्ट कर पाऊंगा। और apple अपनी महंगी वाली मैट कोटिंग, जिसे नैनो टेक्सचर कोटिंग बुलाते हैं, उसको iPads में भी ले आया है, बस दस हजार एक्स्ट्रा उसका। बट हाँ, इसके लिए ना सिर्फ वन और टू टीबी वाले मॉडल्स ही एलिजिबल हैं। रिफ्लेक्शंस को थोड़ा टॉलरेबल बनाने में मदद तो करती है, बट शार्पनेस और कलर्स भी इफेक्ट होते हैं थोड़ा बहुत। अब इस चकाचौंध स्क्रीन का पूरा क्रेडिट सिर्फ डिस्प्ले हार्डवेयर का नहीं है, the latest M4 chip का भी है।
उसी के डिस्प्ले कंट्रोलर्स के कारण बैटरी और एफिशिएंसी वगैरह मेंटेन होने वाली है। और भाई ये चिप सही मायने में अपग्रेड है M2 के ऊपर, M3 को छोड़ो, ये भी 3 नैनोमीटर पे बेस्ड है और 10 कोर सीपीयू और 10 कोर जीपीयू के साथ आती है। मेमोरी बैंडविड्थ में भी 20% का अपग्रेड है। apple क्लेम तो कर रहा है up to 1.5 times CPU performance and up to 4 times rendering performance compared to M2। अब I am damn sure कि डे टू डे परफॉर्मेंस में कोई खास डिफरेंस नहीं दिखेगा even when compared with M1, क्योंकि ऑप्टिमाइज्ड ही इतना रहते हैं। बट जहाँ दिखेगा ना वहाँ अच्छा खासा होगा इज माई गेस. बाकी फुल review में अच्छे से टेस्टिंग करके आपको बताऊंगा। 16 कोर न्यूरल इंजन भी है इसमें एआई बेस्ड टास्क के लिए, but I have a feeling कि apple कुछ तो स्पेशल प्लान कर रहा है इसके लिए। नेक्स्ट मंथ तक डब्ल्यू डब्ल्यू डी सी का वेट करना पड़ेगा to find out exactly what. New media engine भी ऐड हो गया है इसमें, 8K footage encode decode करने के काम में आना चाहिए। बाकी एक चीज जो apple ने स्टेज पे तो एड्रेस नहीं करी, जो 1 और 2 टीबी वाले मॉडल्स है ना, सिर्फ उन्हीं में 10 कोर सीपीयू 10 कोर जीपीयू वाली चिप आने वाली है। उसके जो नीचे वाले मॉडल्स है ना उनमें 9 कोर सीपीयू आएगा, तो एक परफॉर्मेंस कोर लेस रहेगा। रियल वर्ल्ड में कोई खास परफॉर्मेंस में डिफरेंस तो नहीं आना चाहिए, बाकी टेस्टिंग में ही पता चलेगा एग्जैक्टली क्या है। apple ने साइलेंटली अल्ट्रा वाइड Camera हटा दिया ipad Pro से, जिससे I don't think कि मोस्ट लोगों को फर्क पड़ेगा, क्योंकि कौन ही यूज़ करता था ipad में अल्ट्रा वाइड्स एनीवे। बट इससे एक अजीब चीज़ ये हुई है कि अब आप विजन प्रो के लिए स्पेशल वीडियो नहीं रिकॉर्ड कर पाओगे, क्योंकि उसके लिए आपको दोनों लेंसेज लगते थे वर्टिकल ओरिएंटेशन में। खैर उसमें एक नए टाइप का फ्लैश ऐड कर दिया जिसे लोग अडाप्टिव ट्रू टोन फ्लैश बुला रहे हैं, तो इससे आपका डॉक्यूमेंट स्कैनिंग एक्सपीरियंस बेटर होना चाहिए, क्योंकि ये आपकी शेडोज वगैरह को एलिमिनेट कर देगा और आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो एक्चुअली वाइट दिखने चाहिए। तो बैटरी पर नजर डालें तो इस चीज़ को apple ने स्टेज पे तो एड्रेस नहीं किया, मगर उनकी वेबसाइट के हिसाब से it should last about the same as the previous iPad. And honestly इस बात पे मुझे तो शक है, it's not that कि मैं M4 चिप की एफिशिएंसी पर डाउट कर रहा हूँ, आ, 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 वो कोई दिक्कत नहीं है, इट्स जस्ट कि हज़ार निट्स का पैनल पहले तो, and on top of that ये न्यू और पतला डिज़ाइन है ना, तो फिजिकली स्मॉलर बैटरी, तो ये दोनों चीज़ें जब अकाउंट में लेते हैं ना तो मुझे ऐसा लगता है कि it probably won't last as much as the previous ones, but इसकी भी बहुत थॉरली टेस्टिंग करेंगे फुल review में। तो अब बात कर लेते हैं खर्चे की। तो the new iPad start from 1 lakh rupees in India, जो कि बहुत ही ज़्यादा है फॉर अ टैबलेट। बट अच्छी बात यह है कि अब आपका जो बेस स्टोरेज है वो स्टार्ट होता है टू फिफ्टी सिक्स जी बी से as oppose to one twenty eight G B, तो I think that's pretty cool. बाकी हम गेसिंग कि अगर आप इसे ले रहे हो तो आप most probably latest pencil pro भी लोगे, तो उसका बारह हज़ार रुपये अलग से ऐड कर लो, तो ऑल टुगेदर एक लाख बारह हज़ार रुपये का फटका। और खींचना चाहो ना तो इसको खींच के आप आराम से तीन लाख रुपये तक ले जा सकते हो। और उस पॉइंट पे मुझे सबसे ज़्यादा अनबिलीवेबल ये लगता है ना कि एक तीन लाख रुपए के कंप्यूटिंग डिवाइस में इनबिल्ट कैलकुलेटर नहीं आता। बाकी एज एन एक्सेसरी apple ने एक न्यू कीबोर्ड भी लॉन्च किया है इन लेटेस्ट iPads के लिए, उसमें फंक्शन कीज वगैरह डाल दिए हैं ऊपर। और apple का कहना तो है कि आपको पूरा मैकबुक वाला फील देगा क्योंकि एल्यूमिनियम बॉडी है और हैप्टिक फीडबैक वगैरह रहेगा। बट चौंतीस हज़ार रुपये का एक कीबोर्ड है भाई, इतने महंगे ईमेल्स भाई मेरी उंगलियां डिजर्व नहीं करती भाई इस कीबोर्ड को। अब ipad Air को देखें ना तो पूरा फाइनल डेस्टिनेशन का सीक्वल लग रहा है। सेम फॉर्मूला इधर भी रिपीट कर दिया, दो नए साइजेस हैं यहाँ पे, है ना। और 11 inch वाले को तो ऐसे ही रीनेम कर दिया, सेम साइज है भाई पहले जैसा। M1 की जगह M2 डाल दिया तो डिसेंट परफॉर्मेंस जंप भी देखने मिल जाएगा। और फाइनली वेबकैम सही जगह पे डाल दिया तो आप ऐसे तिरछे नहीं देखोगे वीडियो कॉल्स। वाईफाई सिक्स की जगह सिक्स सी हो गया और ये जो न्यू वाले iPads हैं Pencil Pro को भी सपोर्ट करेंगे। इसके अलावा और कोई खास डिफरेंस है नहीं ऑनेस्टली। अगर मैं आपको पिछला वाला और ये लेटेस्ट वाला एयर हाथ में दे दूं तो आप ऑनेस्टली डिफरेंस भी नहीं बता पाओगे दोनों में। बट एक चीज अच्छी हुई कि बेस स्टोरेज ना अब एक सौ अट्ठाईस जीबी से स्टार्ट होता है, इसके पहले चौसठ जीबी से स्टार्ट होता था जो कि एब्सोल्युटली हॉरेंडस था। पता नहीं क्या सोच के उसको बेच रहे थे एक साठ हजार रुपए के टैबलेट में। तो हाँ, ओवरऑल मुझे काफी बोरिंग अपडेट्स लगे ipad Air में स्पेशली। मतलब ठीक ठाक है, प्राइस सेम रहता है और अगर आपको सस्ते में एक बड़ा टैबलेट चाहिए तो now you have that option too. But overall ना इस बार प्रोज काफी बेटर अपग्रेड्स लेके आए एटलीस्ट ऑन पेपर। अब पेपर में ही तो गाड़ी फंस जाती है बेचारे iPads की, इतनी परफॉर्मेंस, ऐसी डिस्प्ले, बेचारा iPad OS तो ऐसा लगता है कि फिफ्थ क्लास का जूनियर ट्वेल्थ क्लास के सीनियर्स के साथ खेल रहा हूँ। मेजर आइडेंटिटी क्राइसिस है, इतना इंटरनल स्ट्रगल फील होता है ना इनके डिसीजंस का as to what an iPad should be. ऐसे वर्ल्ड क्लास स्पेक्स दे रहे हैं और चलना तो मोबाइल ऐप्स ही है, जो कि फनली तीन साल पुराना M1 iPad भी ना आराम से हैंडल कर सकता है। अब ऐसा नहीं है कि कुछ बढ़िया नहीं है, देयर इज अ रीजन कि हमेशा बेस्ट सेलिंग टैबलेट्स क्यों रहते हैं। जो चीज़ें ये करते हैं ना उनमें पूरी मोनोपोली है इनकी। जैसे विजुअल आर्टिस्ट और डिजाइनर्स के बीच में प्रोक्रिएट, फ्लिपा क्लिप, कैलीपैक जैसे ऐप्स, और फोटोग्राफर्स के बीच में पिक्सल मीटर, लाइट रूम वगैरह, आर्किटेक्ट्स के लिए ऑटो कैड, ऑटोडेस्क वगैरह, और ऑलमोस्ट हर कैटेगरी में इनके कुछ ऐसे ऐप्स हैं जो इनक्रेडिबल कैपेबिलिटी ऑफर कर रहे हैं बहुत ईज ऑफ यूज के साथ। और कुछ ऐप्स तो अपने आप में रीजन बन जाते हैं लोगों के लिए ipad लेने का। प्रॉब्लम है प्राइसिंग। ipad Pro से सस्ता मैकबुक एयर ले सकते हो और उस पर आप बहुत कुछ कर सकते हो डेफिनेटली ipad से ज़्यादा। And unlike iPad OS, Mac OS is not as close, तो वहाँ पे आपका सॉफ्टवेयर वाला जुगाड़ भी चल जाता है। तो हाँ, definitely iPads are not meant for everyone, but जो चीज़ें ये करते हैं ना specially with some exclusive apps, वो भी पेंसिल एक्सपीरियंस के साथ, इसे वर्थ इट बना देता है एक नीश ऑडियंस के लिए। And for the rest of us चीज़ें इंप्रूव हो रही हैं। लास्ट ईयर ये लोग Final Cut Pro, Logic Pro को iPad OS पे ले आए and third party apps quickly followed like Affinity Designer और डाविंची रिजॉल्व भी अब ipad पे आ चुका है। अभी ऐप्स डेफिनेटली अपने डेस्कटॉप काउंटर पार्ट्स जितनी पूरी फंक्शनैलिटी तो नहीं दे रहे, बट बहुत रैपिडली इंप्रूव हो रहे हैं। अभी apple के इवेंट में ही बहुत सिग्निफिकेंट अपडेट्स आए हैं to both Final Cut and Logic, और प्रोक्रिएट भी सिग्निफिकेंटली इंप्रूव हुआ है। तो मैं होपफुल तो हूँ। बाकी अब ये कहानी आगे कहाँ जाएगी वो सब तो हमें डब्ल्यू डब्ल्यू डी सी में ही पता चलेगा।
नेक्स्ट मंथ ही है, करेंगे सब कुछ कवर चैनल पर। अब बात करते हैं कि मैंने इसे क्यों लिया।
काफी फैला हुआ बिजनेस है।
नहीं भाई, ऐसा नहीं है। एक्चुअली यूट्यूब के साथ में एक स्मॉल डिज़ाइन एजेंसी रन करता हूँ और कुछ स्पेसिफिक डिज़ाइन प्रोग्राम्स को रन करने के लिए मैंने ipad को लिया है। बाकी इसकी बहुत थॉरो टेस्टिंग करके doing all kinds of things आपको एक बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव review में लेके आऊँगा। तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लो अगर अभी तक नहीं किया है तो। It's a new channel. Thanks a lot for watching. मैं हूँ आयुष फ्रॉम techpride. मिलूंगा आप लोगों से अगली वीडियो में।